Hello friends, easy to healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं गुंजन आज फिर एक रेसिपी के साथ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ palak dal पनीर, जो बहुत ही टेस्टी होता है खाने में और हेल्दी तो है ही। आप इसे रोटी और चावल दोनों के साथ खा सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल चना का दाल लिया है और उसी से मैंने दो बाउल मूंग का दाल ले रही हूँ। ये धुली मूंग की दाल है। तो आपके घर में जितना लगता है आप उतना दाल लें, या अंदाज़ से आपको जितना आप बनाते हो आप उस तरह से दाल ले लें। और ये palak है, एक गड्डी palak है जिसे मैंने धोकर काट लिया है अच्छे से छोटे टुकड़ों में। और अब इन सबको कुकर में डालेंगे। और ये थोड़े से मटर, और इन सबको मैं अच्छे से धो ली हूँ साफ़ करके। और अब इसे भी कुकर में डाल देंगे। और पानी डालेंगे। तो यहाँ पे पानी इतना डालना है कि दाल जो है सो हमारे अच्छे से डूब सके, दाल और palak जो है सो पूरा अच्छे से डूब सके। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ नमक, स्वाद के अनुसार डालें नमक यहाँ पे। और ये थोड़ी सी हल्दी, हल्दी ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस थोड़ी सी डालेंगे कलर के लिए। और अब इसे मिक्स कर देंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके दो से तीन व्हिसिल आने तक इसे पकाएंगे। तो यहाँ पे सरसों का तेल लेंगे और दाल के तड़का के लिए तैयारी करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून भर के सरसों का तेल लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे घी या बटर भी ले सकते हैं। और देखिए दाल बहुत अच्छे से पक चुका है, अच्छे से गल गया है। चना का दाल जो है बिल्कुल खिला खिला है और मूंग का दाल अच्छे से गल चुका है और palak भी पक चुका है। जैसा कि आप देख रहे हैं दाल बहुत अच्छे से पका है। तो तड़के में यहाँ पे मैं जीरा डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। इसे थोड़ा भुनने देते हैं। और हींग पाँच से छः पिंच।
और यहाँ पे तड़का के लिए मैंने ले रखा है, ये टमाटर है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर और दो से तीन हरी मिर्च, ये धनिया पत्ती, अदरक एक इंच का ग्रेट किया हुआ और ये एक ये बड़े साइज़ का प्याज है जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में टक कट किया है और ये लहसुन की कलियाँ आठ से दस, इसे भी छोटे टुकड़ों में मैंने कट किया है और थोड़े से पनीर। तो पहले यहाँ पे लहसुन डालेंगे और ये अदरक, साथ ही यहाँ पे हरी मिर्च भी डाल देंगे और थोड़ा सा इसे भुनेंगे। तो ये बहुत ही कम मसाले में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी दाल बनकर रेडी होता है। अगर इस दाल को बना लेंगे तो सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये देखिए थोड़े मसाले भून गए हैं तो यहाँ पे प्याज डाल देंगे और इसे भी भूनेंगे। तो प्याज को ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का गोल्डन करेंगे। तो इसे चलाते हुए भूनते रहें। और ये भुन गया है तो यहीं पे हम लोग टमाटर भी ऐड कर देंगे। और टमाटर को बिल्कुल गला करके पका लेंगे यहाँ पे। तो ढककर भी इसे आप पका सकते हैं। तो ये देखिए टमाटर बहुत अच्छे से गल गया है। और जो थोड़े खड़े हैं उसे स्पैचुला की मदद से आप उसे थोड़ा तोड़ लें, क्रश कर लें। तो ये देखिए मैंने उसे अच्छे से तोड़कर एक मसाले के जैसा बना लिया है। तो तड़का बिल्कुल भुन के रेडी है। और अब यहाँ पे डाल देंगे जो हम लोगों ने दाल पका के रखा है, उसे पूरा इस तड़के में डाल देंगे। और अब इसे तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। अच्छे से ये उबल जाना चाहिए। थोड़ी देर मसाले के साथ ये पकेगा तो काफ़ी अच्छा स्वाद आएगा दाल में। तो इसे ढककर थोड़ी देर पकाएँगे। अगर यहाँ पे दाल लग रहा हो कि थोड़ा गाढ़ा है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं और नमक भी टेस्ट कर लें कि नमक कैसा है। अगर कम है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं।
और अगर नमक ज़्यादा हो गया है तो आप यहाँ पे एक प्याज और एक टमाटर को और फ्राई करके इसमें मिक्स कर सकते हैं, लेकिन कभी नमक पहले डालें। तो ये देखिए दाल बहुत अच्छे से पक चुका है, अच्छे से मसाले के साथ। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो टीस्पून घी, इससे काफ़ी अच्छा स्वाद आएगा दाल में। और ये गया यहाँ पे पनीर। तो पनीर को मैंने काफ़ी छोटे टुकड़ों में कट किया है, बड़े-बड़े टुकड़ों में नहीं कट किया है। इस दाल में छोटे साइज़ के पनीर ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो अब एक से दो मिनट और पका लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ढक दिया है इसे। और ये देखिए दाल बिल्कुल बन के रेडी हो गया है यहाँ पे। और ऊपर से डालेंगे कटी हुई हरी धनिया पत्ती और अब इसे मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं या मेथी के पत्ते भी डाल सकते हैं दाल में पकने के वक्त। और ये देखिए प्लेटिंग मैंने कर दिया है, तो ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो आप इसे ट्राई करें और रोटी और चावल के साथ बनाएं। Thank you, bye bye.